सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Anant कुमार और आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं यार हम uiet chandigarh की। पंजाब यूनिवर्सिटी में आपका आता है। बहुत बच्चे कमेंट कर रहे थे कि यार भैया uiet पे बनाओ, uiet पे बनाओ। तो jac chandigarh के सारे कॉलेजेस अभी कवर करने वाले हैं, उसके बाद हम जैक दिल्ली के भी कवर करने वाले हैं। काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले मैं ट्राई करूँगा कि हाँ भाई इनके सारे कॉलेजेस कवर हो जाएँ। उसके बाद काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो उसके प्रोसीजर पर भी आपको फोकस करना है कि भाई आ, कैसे काउंसलिंग होगी, क्या होगा, ठीक है। तो सब कुछ हम बताने वाले हैं इस वीडियो में uiet chandigarh के बारे में, क्या आपकी प्लेसमेंट है, कैसे एडमिशन होते हैं और सब कुछ आपको बताया जाएगा। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर ज़रूर बने रहेगा। चलिए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें यार इस कॉलेज की, जैसे कि आपको स्क्रीन पे आ, इस, इनकी वेबसाइट दिखी रही होगी। आ, तो सबसे पहले इनके बात करें एस्टेब्लिशमेंट की, 2002 में लगभग ये एस्टेब्लिश हुआ था। छोटा सा यार इसका कैंपस एरिया, ज़्यादा बड़ा कैंपस एरिया नहीं है, 11 एकड़ का लगभग कैंपस एरिया, कैंपस फैला हुआ है, ठीक है। आगे अगर हम चलें और इसके डिपार्टमेंट्स देखें तो बीटेक में वैसे तो इसमें काफ़ी सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, आ, लेकिन अगर हम बात करें यार देखो जैसे बीटेक अवेलेबल है, एमटेक अवेलेबल है, पीएचडी, पीयू डबल ए, ये अलग अलग कोर्सेज आपके अवेलेबल हैं। लेकिन अगर हम बात करें बीटेक में तो आपको बायोटेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग देखने को मिल जाती है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन देखने को मिल जाती है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच देखने को मिल जाती है, इसी तरह से IT branch देखने को मिल जाती है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग देखने को मिल जाती है और अप्लाइड साइंस देखने को मिल जाती है। तो ये तो हो गए आपके यार कोर्सेज डिफरेंट डिफरेंट। इनके बारे में और, और डीप जानना है तो आप वेबसाइट पे विजिट करके इनमें और डीप आप जा सकते हो, ठीक है। जैसे कि यार यहाँ पर आ गए हम कंप्यूटर साइंस के पेज पे, तो आप ऐसे हर ब्रांच में अलग अलग ब्रांच में उनके बारे में आके अंदर पढ़ सकते हो कि भाई क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, ठीक है। वहीं पर अगर हम फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो आपकी लगभग अगर जो कोर्स फीस है, इंस्टीट्यूट फीस जो है वो आपकी वन सेमेस्टर में लगती है लगभग फिफ्टी एट थाउजेंड और फिर थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो लगभग आपकी 1 लाख के अराउंड आपकी फ़ीस आ जाती है एक साल में, राइट। वहीं पर हॉस्टल फ़ीस की बात करें तो हॉस्टल में आपकी कॉशन मनी वगैरह सब कुछ मिला के nine thousand three hundred seventy rupees लग रही होती है पर सेमेस्टर। लगभग बीस हज़ार ये आपकी हो जाती है, तो 1,20,000 आपका साल का खर्चा बन जाता है, मतलब 4,80,000 के अराउंड 5 लाख के आसपास तक आपका बीटेक कंप्लीट हो जाएगा 4 साल का। तो काफ़ी अफोर्डेबल है यार आपका, अगर हॉस्टल देखें तो काफ़ी अफोर्डेबल है और फीस भी आपकी कोई ज़्यादा नहीं है। बहुत सारे बीटेक के कॉलेजेस हैं उनकी फ़ीस काफ़ी काफ़ी आपकी ज़्यादा चली जाती है, तो इसकी फ़ीस भी ठीक ठाक है। आगे हम प्लेसमेंट वगैरह भी इसके देख रहे होंगे, ठीक है। तो आगे अगर हम चलें स्कॉलरशिप की बात करें, मान लो फ़ीस आपको ज़्यादा लग रही है तो कौन कौन सी स्कॉलरशिप्स आपकी बीटेक में अवेलेबल है। तो फॉर बी स्टूडेंट्स आपकी यहाँ पर पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप मिल जाती है, आपको मेरिट कम मीन्स स्कॉलरशिप मिल जाती है, ठीक है, मेरिट के बेसिस पे। टॉपर्स की जो यार आपकी स्कॉलरशिप होती है कि भाई टॉप 5 बच्चों को या टॉप 10 बच्चों को स्कॉलरशिप मिल रही होगी, वो वाली स्कॉलरशिप है आपकी। एक शांति रानी शाहनी स्कॉलरशिप है और एक फाइनेंशियल असिस्टेंट, मतलब आप आ, ये सारी स्कॉलरशिप ले सकते हो। और जब आप कॉलेज में जाओगे तो अकेडमिक सेक्शन में जाके और कंफर्म कर लेना कि भाई कैसे कैसे इन स्कॉलरशिप्स में अप्लाई करते हैं, और आप फिर उसके हिसाब से ही अप्लाई कर सकते हो, राइट। अगर हम आगे देखें और प्लेसमेंट्स की बात करें तो काफ़ी सारी यार कंपनीज आपको देखने को मिल जाती हैं। ये आपकी कुछ कंपनीज हैं जो इंटर्नशिप के लिए आती हैं, ठीक है। बेल हुई, नेस्ले हुई, आपकी फिलिप्स हुई, एस और भी तरह की काफ़ी कंपनीज आती हैं। और प्लेसमेंट स्टैटिस्टिक्स देखें तो आपकी गूगल आ रखी है यार, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजोन, सैमसंग, काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज यहाँ पर आ रखी हैं, ठीक है। गोल्डमैन सैक्स भी आ रखी है, भारती एयरटेल, हाँ, डिलॉइट, तो ये बहुत बहुत कंपनी है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज हैं। कंप्यूटर साइंस ब्रांच की अगर हम बात करें, यहाँ पर इन्फोसिस, कैपजेमिनी और भी तरह तरह की यहाँ पर कंपनीज आती हैं। हाईएस्ट और एवरेज पैकेज की बात करें तो हाईएस्ट यार कहीं पर आपका थर्टी वन है अमेजोन के थ्रू, ये आपका ऑन कैंपस है। लेकिन अगर हम ऑफ कैंपस की बात करें तो चालीस पैंतालीस लाख के आसपास आपका हाईएस्ट पैकेज गया था। एवरेज पैकेज की बात करें तो यार आपका छः से साढ़े छः के बीच में लगभग एवरेज पैकेज इस कॉलेज का रहता है, जो कि एक अगेन अच्छी बात है क्योंकि आपके पाँच लाख रुपए लग रहे हैं, वहीं पर रिटर्न में आपको साढ़े छः लाख रुपए मिल रहे होते हैं। बात करें इसके एडमिशन की, तो एडमिशन आपका जेईई मेंस के बेसिस पे इसमें होता है, ठीक है। और जेईई मेंस के बाद आपको jac chandigarh की काउंसलिंग करानी पड़ेगी, उसमें तीन चार कॉलेजेस और आते हैं, उनके बारे में भी हम आपको आने वाले वीडियोस में बता रहे होंगे। और पिछली वीडियो में भी हमने बताया था कौन कौन से कॉलेज पार्टिसिपेट करते हैं jac chandigarh में। तो jac chandigarh की काउंसलिंग करानी पड़ेगी। जेईई मेंस में जो आपकी रैंक आएगी उसके बेसिस पे एडमिशन होगा। कट ऑफ्स देख लेते हैं जेईई मेंस की यार क्या क्या रहती हैं इस कॉलेज में, ठीक है। तो हम थोड़ी सी स्क्रीन बड़ी करते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें बायोटेक्नोलॉजी में तो आपकी ये कट ऑफ्स हैं। ओपनिंग ओ आर मतलब ओपनिंग रैंक, सी आर मतलब क्लोजिंग रैंक, ठीक है। तो ओपन कैटेगरी के लिए आपकी लगभग दो लाख निन्यानवे हज़ार तक चली गई थी बायोटेक्नोलॉजी। वहीं पर बी सी कैटेगरी के लिए चार लाख सत्रह हज़ार तक, एस सी कैटेगरी के लिए पाँच लाख तिरानवे हज़ार तक, ठीक है। एस टी कैटेगरी के लिए गिवन नहीं है। आ, और ये आपके के एम एस जी अलग अलग कैटेगरीज आपकी यहाँ पर आ जाती हैं, ठीक है। आ, इसी तरह से अगर हम देखें BTech in computer science, computer science engineering की बात करें तो आपकी पंद्रह हज़ार से स्टार्ट हुई थी और छत्तीस हज़ार तक क्लोज हो गई थी ओपन कैटेगरी में। ओबीसी कैटेगरी में फोर्टी टू थाउजेंड, ठीक है। एससी कैटेगरी में आपकी एक लाख चौंसठ हज़ार तक चली गई थी और आपकी एसटी कैटेगरी में दो लाख तिरसठ हज़ार तक कंप्यूटर साइंस ब्रांच आपको इस कॉलेज में मिल जाएगी, ठीक है। वहीं पर electrical engineering, electrical and electronics की बात करें तो आपकी दे रखी है यहाँ पर एटी टू थाउजेंड ओपन कैटेगरी में, eighty nine thousand B C category में, दो लाख चवालीस हज़ार एस सी में और पाँच लाख बयालीस हज़ार एस टी कैटेगरी तक ही आपको कॉलेज मिल सकता है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच की बात करें तो सिक्सटी वन थाउजेंड पे ओपन कैटेगरी क्लोज हो गई थी, एक लाख अठासी हज़ार पे ओबीसी कैटेगरी क्लोज हो गई थी, ठीक है। दो लाख बयानवे हज़ार तक एससी में मिला था और तीन लाख छियासठ हज़ार तक आपको एसटी कैटेगरी में मिल रहा था, ठीक है, लगभग तीन लाख साठ हज़ार के आसपास तक। वहीं पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो मतलब आईटी ब्रांच की बात करें तो आपकी फोर्टी नाइन थाउजेंड तक क्लोज हो गई थी, फिफ्टी फोर पर ओबीसी की क्लोज हो गई थी आपकी, वहीं पर वन लाख नाइन्टी टू पे एससी की क्लोज हो गई थी और आपकी दो तीन लाख तिरसठ हज़ार पे एस टी क्लोज हो गई थी। अच्छा, ऊपर हमने देखा इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच की आ, वो थी आपकी चार लाख पैंतीस हज़ार पे एस टी कैटेगरी में, ठीक है। बी टेक मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो आपकी एक लाख तक जनरल कैटेगरी, ओबीसी आपकी वहीं पर एक लाख चौबीस हज़ार, एस सी कैटेगरी दो लाख अठहत्तर हज़ार और एस टी कैटेगरी छः लाख तक भी आपको मिल सकती है। तो ये कॉलेज आपको बहुत पीछे से मिल पीछे तक मिल सकता है, लेकिन अगर आपको कंप्यूटर साइंस ब्रांच चाहिए तो आपको अच्छी रैंक डेफिनेटली लानी पड़ेगी, पैंतीस चालीस हज़ार के अंदर अंदर आपको आना पड़ेगा, तो आपको कंप्यूटर साइंस और आईटी ब्रांच यहाँ की मिल सकती है। प्लेसमेंट्स की हमने बात करी, प्लेसमेंट्स काफ़ी ठीक ठाक हैं यार इस कॉलेज के, ठीक है। तो कॉलेज काफ़ी अच्छा है, एस्टेब्लिशमेंट वगैरह मैंने आपको सब कुछ बता ही दिया, तो होपफुली इस कॉलेज के बारे में सब कुछ कवर कर दिया होगा। अगर अभी भी आपका कोई डाउट रहा है तो कमेंट सेक्शन में आके पूछना। काउंसलिंग जैसे स्टार्ट होगी मैं आपको उसकी अपडेट दे दूंगा और ऐसी कोई भी न्यूज़ आप मिस ना करो, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर ज़रूर दबा देना। मिलता है अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a see ya, good day, bye.